नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने चैनल Perfection IAS में। हिस्ट्री सीरीज को हम लोग बारी बारी से कंप्लीट कर रहे हैं। आने वाले एग्जाम के लिए काफ़ी ही इंपॉर्टेंट साबित होने वाली है, इसीलिए कंटिन्यू रूप से आप लोग इस सीरीज को फॉलो करते रहें। आज का पहला प्रश्न है, मिलिंद पन्हो राजा मिलिंद और किस बौद्ध भिक्षु के बीच संवाद है? नागार्जुन, नागसेन, कुमारिल भट्ट, इसके अलावा है नागभट्ट। इसका करेक्ट उत्तर मैं बता दूं, नागसेन यहाँ पे हो जाएगा। ध्यान रखिएगा, नागसेन हो जाएगा। मिलिंद पन्हो की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो लगभग देखा जाए तो 100 बीसी से लेके 200 एडी के बीच लिखा गया यह एक बौद्ध ग्रंथ है। यह भारतीय बौद्ध भिक्षु नागसेन और बैक्टीरिया के इंडो ग्रीक राजा मेनेंडर के बीच संवाद पर आधारित है। पूछा जाता है बार बार, जैसे यहाँ पे भारतीय बौद्ध भिक्षु यहाँ पे हो जाएगा नागसेन, और यहाँ पे जो शासक का नाम है इंडो ग्रीक राजा यहाँ पे हो जाएगा मिनांडर। मिनांडर के बीच एक संवाद है। और यहाँ पे एक चीज़ मैं और बता दूँ आप लोगों को कि मिलिंद पन्हो को बर्मी या बौद्ध धर्म में खुद्दक निकाय पुस्तक के भाग के रूप में यहाँ पे शामिल किया गया है। तो बर्मी बौद्ध धर्म में, बर्मी बौद्ध धर्म में खुद्दक निकाय, खुद्दक निकाय के रूप में शामिल किया गया है। लेकिन सेम चीज़ को देखेंगे, मिलिंद पन्हो को ही यहाँ पे थाई या श्रीलंकाई बौद्ध धर्म द्वारा प्रमाणिक प्रतीक इसको माना नहीं गया है। प्रमाणिक प्रतीक इसको माना नहीं गया है थाई या श्रीलंकाई बौद्ध धर्म में, थाई या श्रीलंकाई बौद्ध धर्म में। लेकिन वहीं बर्मी बौद्ध धर्म में खुद्दक निकाय पुस्तक के भाग के रूप में इसको शामिल किया गया है। नेक्स्ट प्रश्न है यहाँ पे, वैदिक कालीन प्रशासन में भागुदह कौन अधिकारी हुआ करता था? जुआ विभाग का प्रधान अधिकारी, राजस्व कर जमा करने वाला, समाचार पहुंचाने वाला दूत, जंगलों का प्रधान अधिकारी। इस तरह का टर्मोलॉजी खूब आजकल प्रयुक्त हो रहा है, चाहे हम लोग bpsc की बात कर ले, यूपीएससी की बात कर ले, तो आपको बहुत ध्यान से देखना होगा। इसका करेक्ट उत्तर मैं बता दूं हो जाएगा बी, राजस्व कर जमा करने वाला। देखेंगे तो वैदिक काल में प्रशासन के कार्य में राजा की सहायता करने वाले अधिकारियों को यहाँ पे रत्नी कहा जाता था। रत्नी कहा जाता था राजा के प्रशासन में सहायता करने वाले अधिकारियों को। अब यहीं पे आपको ध्यान रखना है कि कई प्रकार के रत्नी हुआ करते थे। इसमें कुछ रत्नियों की सूची दी गई है, जैसे कि यहाँ पे अगर मैं नंबर वन बात करूँ तो ये हो जाएगा पहला अस्पास। पूछ देगा कि अस्पास का संबंध किससे है, तो ये होता था यहाँ पे जासूस। जासूस कुछ इंपॉर्टेंट टर्मोलॉजी का मैं प्रयोग कर रहा हूँ। इसके अलावा होता था व्रजपति।
व्रजपति का संबंध हो जाएगा यहाँ पे चरागाहों का अधिकारी। इसके अलावा यहाँ पे हो जाएगा जीवगृह, जैसे कि नाम से ही स्पष्ट लग रहा है, थोड़ा बहुत कॉमन सेंस लगाएंगे तो आसानी से सही आंसर तक पहुंच सकते हैं। पुलिस अधिकारी। वैसे ही यहाँ पे होता था महिषी, महिषी का संबंध है यहाँ पे मुख्य रानी से है। और इसके अलावा हो जाएगा अछवपा, अछवपा का संबंध हो जाएगा यहाँ पे लेखपाल से, लेखपाल से। वहीं यहाँ पे सूत का संबंध हो जाएगा सारथी से। और तक्षण मतलब बढ़ई, ये तो काफ़ी प्रचलित है, तक्षण मतलब हो जाएगा बढ़ई। और वहाँ पे पलागला का मतलब होगा संदेशवाहक, पलागला का मतलब यहाँ पे हो जाएगा संदेश वाहक। तो इन सारे टर्मिनोलॉजी को ध्यान में रखेंगे आप लोग। प्राचीन भारत में आक्रमणकारियों के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा सही कालानुक्रमिक है? यहाँ पे यहाँ पे दिया हुआ है, देख पा रहे हैं, शक कुषाण यूनानी, यूनानी शक कुषाण, शक यूनानी कुषाण, यूनानी कुषाण शक। यहाँ पे सबसे पहले मैं प्राचीन भारत में विदेशी आक्रमण में क्रम से एक बार बता देता हूँ। क्रम, आक्रमणकारियों का क्रम प्राचीन, मध्यकालीन, आधुनिक भारत तक अगर आप लोग देखेंगे तो बिल्कुल ही आपको दिखाई देगा। शुरुआती तौर पे देखेंगे तो ईरान का जो अखमनी एम्पायर हुआ करता था, पर्सिया एम्पायर भी उसे बोला जाता था, डेरियस प्रथम के नेतृत्व में सबसे पहले अटैक किया गया था। तो यहाँ पे नंबर वन यहाँ पे हो जाएगा ईरानी। ईरानी के बाद से दूसरे नंबर पे आएगा यहाँ पे यूनानी, यूनानी या फिर इसी को यहाँ पे मैं ग्रीक भी मेंशन कर देता हूँ, यूनानी ग्रीक। इस समय देखेंगे तो सिकंदर के नेतृत्व में लगभग 327 से 326 ईसा पूर्व के बीच सिकंदर के नेतृत्व में किया गया था। और आगे चल के देखेंगे भारत यूनान के बीच समृद्ध व्यापार, खासकर विभिन्न गतिविधियों के लेके रेशम, मसाला, इस तरह का, ठीक है, आयात निर्यात ये सब यहाँ पे होने लगा था। तीसरे नंबर पे यहाँ पे ध्यान रखिएगा इंडो ग्रीक, हिंद यवन भी इसको बोला जाता है, हिंद यवन। उसके बाद यहाँ पे हो जाएगा शकों का आक्रमण होगा, शक, इनको वैकल्पिक रूप से इंडो सिथियन भी बोला जाता है, इंडो सिथियन के रूप में भी जाना जाता है, जिन्होंने पहली शताब्दी ईसा पूर्व में उत्तर पश्चिम भारत पर आक्रमण किया था। जब भारत में देखा जाए तो उस समय मौर्योत्तर काल शुरू हो चुका था। उसके बाद यहाँ पे हो जाएगा हिंदू पार्थियन, हिंदू पार्थियन। नेक्स्ट हो जाएगा यहाँ पे कुषाण, कुषाण। और कुषाणों के बाद से देखेंगे यहाँ पे आगे चल के देखेंगे तो हूणों का आक्रमण होगा, हूणों का आक्रमण। उसके बाद देखेंगे आगे चल के तो मुस्लिमों का आक्रमण, मुस्लिमों का आक्रमण। तो ये क्रम है, देखिए कहीं से भी यहाँ पे दे सकता है एग्जाम में, बार बार बीच से किसी को भी उठा के दे सकता है या फिर रैंडमली भी किसी को भी उठा के दे सकता है। अगर यहाँ से कॉन्सेप्ट आपका क्लियर होगा तो इजीली ऐसे प्रश्नों को आप चुटकियों में सॉल्व कर सकते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है यहाँ पे, हड़प्पा संस्कृति की, हड़प्पा संस्कृति की पूर्वी सीमा निम्नलिखित में से किसके द्वारा इंगित की जाती है? चार सीमाएं हैं, खासकर बाउंड्री को लेकर बार बार प्रश्न पूछता है। यहाँ पे नंबर वन है मांडा, हड़प्पा, आलमगीरपुर, उसके बाद है यहाँ पे राखीगढ़ी। अब यहाँ पे देखिए मेंशन किया गया है पूर्वी सीमा को लेके, पूर्वी सीमा को लेके, तो पूर्वी सीमा का संबंध यहाँ पे हो जाएगा, देखा जाए तो आलमगीरपुर से, आलमगीरपुर से। वर्तमान में देखा जाए तो उत्तर प्रदेश का जो, ठीक है, पश्चिमी जो सीमा है वहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाएगा आलमगीरपुर। डिस्ट्रिक्ट का भी मैं मेंशन कर देता हूँ, वर्तमान में यह मेरठ जिले में स्थित है। वहीं इसके जस्ट यहाँ पे हो जाएगा ईस्ट। वेस्ट में देखेंगे यहाँ पे तो सुतकांगडोर आपको देखने के लिए मिल जाएगा, जो वर्तमान आपको पाकिस्तान में देखने के लिए मिल जाएगा। सुतकांगडोर यह सिंधु घाटी सभ्यता की सबसे पश्चिमी सीमा है, पाकिस्तान के बलूचिस्तान प्रांत में स्थित है। अभी ये मुद्दा काफ़ी चर्चा में रहा है बलूचिस्तान का, खासकर जब अटैक किया गया था ईरान के द्वारा पाकिस्तान में। उसके बाद से देखेंगे उत्तर में तो ये हो जाएगा यहाँ पे उत्तर में मांडा सबसे उत्तरी सीमा है और ये आपको देखने के लिए मिल जाएगा जम्मू एंड कश्मीर में चिनाब नदी पे, चिनाब रिवर के किनारे यह स्थित है। और दक्षिण में हो जाएगा यहाँ पे दैमाबाद, दक्षिण में हो जाएगा दैमाबाद महाराष्ट्र में। नदी का नाम पूछा जा सकता है प्रवरा नदी, प्रवरा नदी। तो उत्तर और दक्षिण में जैसे कि दो नदियों के बीच है, जैसे चेनाब और प्रवरा नदी के बीच, ऐसे भी स्टेटमेंट बना सकता है। और वहीं देखेंगे यहाँ पे वेस्ट में और यहाँ पे ईस्ट में पूरा मेरठ से लेके, ठीक है, बलूचिस्तान के बीच के क्षेत्रों की तरफ देखने के लिए मिल जाएगा। सिंधु घाटी सभ्यता की बात करें देखिए तो उस समय इसके जो समकालीन जो सभ्यताएं थी, जैसे कि मिस्र की सभ्यता, इजिप्ट, इसके अलावा मेसोपोटामिया हो जाएगा। मेसोपोटामिया के साथ साथ यहाँ पे देखेंगे तो सिंधु सभ्यता ऑलरेडी है, चीन की सभ्यता, ऐसे चार चार बड़ी सभ्यताएं बिल्कुल ही इसके समकालीन थी।
आगे चल के देखेंगे, खासकर अंग्रेजों के समय 1920 के दशक में ही भारतीय पुरातत्व विभाग ने सिंधु घाटी में खुदाई की, जिसमें दो पुराने शहरों के खंडहर अर्थात मोहनजोदड़ो और हड़प्पा की यहाँ पे खोज की गई। प्रारंभिक हड़प्पा समुदाय बड़े शहरी केंद्रों में बदल गए, जैसे कि पाकिस्तान में हड़प्पा और मोहनजोदड़ो था। वहीं देखा जाए, ठीक है, वर्तमान में गुजरात के क्षेत्रों में जैसे कि लोथल का क्षेत्र है, जो कि कभी न कभी एक ग्रामीण सभ्यता का अंग हुआ करता था, लेकिन आगे चल के देखिए कैसे कन्वर्ट हो गया शहरीकरण सभ्यता में। सूची वन को सूची टू से सुमेलित करें तथा नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर का चुनाव करना है। इधर दिया हुआ है पुरातात्विक स्थल और यहाँ पे है वर्तमान स्थल। चलिए बारी बारी से देखते हैं। नंबर वन है यहाँ पे नेवासा। नंबर वन यहाँ पे है नेवासा, जो कि वर्तमान में देखा जाए तो महाराष्ट्र में स्थित है, महाराष्ट्र में। इसके बारे में हम लोग जान लेते हैं। अहमदनगर जिले के नेवासा तहसील है महाराष्ट्र में। यहाँ पूरा पाषाण काल से लेकर मध्य युग तक की बहुस्तरीय बस्ती के अवशेषों की खोज की गई है। पूरा पूरा देखेंगे, पूरा पाषाण काल से लेके, पूरा पाषाण काल से लेके मध्य युग तक, मध्य युग तक। 1950 के दशक में, 1950 के दशक में एच डी संकलिया द्वारा, एच डी संकालिया द्वारा और उन्नीस सौ सड़सठ में देखिए कि जैसे कि जी कर्वे का नाम काफ़ी इंपॉर्टेंट है, उन लोगों के द्वारा यहाँ पे उत्खनन किया गया था। डिडवाना का संबंध हो जाएगा यहाँ पे राजस्थान से और ईसमपुर का संबंध हो जाएगा यहाँ पे कर्नाटक से, कर्नाटक से। यहाँ पे आपको निम्न पूरा पाषाणकालीन स्थल देखने के लिए मिल जाएगा। माना जाता है कि चूना पत्थर से लेके पत्थरों के कोर तक लगभग पंद्रह हजार से अधिक, पंद्रह हजार से अधिक वस्तुओं के साथ साथ विभिन्न प्रकार के हथौड़े भी पाए गए हैं। और डिडवाना का संबंध यहाँ पे हो जाएगा, ध्यान रखिएगा, राजस्थान से, राजस्थान से। और लास्ट में जो बच जा रहा है यहाँ पे गुडियाम गुफा, इसका संबंध यहाँ पे हो जाएगा तमिलनाडु से, तमिलनाडु से। और प्रागैतिहासिक पत्थर के औजार और संस्कृति के लिए ये सारा क्षेत्र जाना जाता है। और सबसे पहले आपको याद होगा Robert Bruce Foote, Robert Bruce Foote ने इस गुडियामा गुफा को पहचाना हुआ था और वहीं से ठीक है कुछ चीज़ें पाषाणकालीन चीज़ों को भी इसके द्वारा पाया गया था, हस्तकुठार टाइप का। तो यहाँ पे देख पा रहे ए का हो जाएगा थ्री, ए का थ्री, बी का फोर और सी का है वन, सी का वन और डी का हो जाएगा टू। तो यहाँ पे करेक्ट उत्तर हो जाएगा सी।
करेक्ट उत्तर हो जाएगा सी। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कश्मीर के किस शासक ने जजिया और गोवध को समाप्त कर दिया? जजिया को चर्चा तो बार बार मिलता ही मिलता है, गोवध को भी समाप्त कर दिया। काफ़ी फेमस शासक है, नाम भी आपको क्लियर होना चाहिए। सिकंदर शाह है, शमसुद्दीन शाह, हैदर शाह और जैन उल आबिदीन। इसका करेक्ट उत्तर हो जाएगा यहाँ पे डी, जैन उल आबिदीन। जैन उल आबिदीन काफ़ी ही कह सकते हैं कि सहिष्णुता वाला शासक है यह, ठीक है। टाइम पीरियड है इसकी 1418 से लेके 1419 और फिर से आगे चल के बनेगा ये 1420 से लेके 1470 तक। दो बार ये शासक बनेगा, दूसरे बार में देख पा रहे हैं इसका जो टाइम पीरियड है काफ़ी लंबा है। कश्मीर के शाह मीर वंश का है, कश्मीर के शाह मीर वंश का, शाह मीर वंश का आठवां सुल्तान था और उनकी जो प्रजा थी इसको यहाँ पे बड शाह के नाम से भी जानती है। बड शाह, बड शाह का सिंपल सा मतलब है महान राजा के रूप में, और हो भी क्यों ना हो, चूँकि जैन उल आबिदीन ने अपनी धार्मिक सहिष्णुता और लोक कल्याणकारी गतिविधियों की नीति के लिए अपना नाम कमाया हुआ था। जैसे कि देख पा रहे हैं, इसने कश्मीर में हिंदुओं पर जजिया कर को समाप्त कर दिया था, उसने गायों के वध पर प्रतिबंध लगा दिया था, और यहाँ पे मोस्ट इम्पोर्टेंट यहाँ पे हो जाएगा सती होने का भी अनुमति इसने दिया हुआ था, क्योंकि रिलीजन के मामले में हस्तक्षेप करना नहीं चाहता था। इसने संस्कृत भाषा और साहित्य को भी पूरी तरीके से संरक्षण दिया और आगे चल के इसी जैनुल आबिदीन के नेतृत्व में महाभारत हो गया, महाभारत हो गया और कल्हण की राज तरंगड़ी, कल्हण की राज तरंगड़ी का फारसी में अनुवाद किया गया। पूछ देगा यहाँ पे किस शासक के द्वारा करवाया गया था महाभारत और राज तरंगड़ी का फारसी में अनुवाद, तो शासक का नाम है जैनुल आबिदीन। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित पेशवाओं के शासनकाल पर विचार कीजिए तथा उन्हें काल क्रमानुसार व्यवस्थित कीजिए। यहाँ पे देख पा रहे हैं, नाम से ही लग रहा होगा आपको, ठीक है, सारे के सारे ये पेशवा है यहाँ पे मराठा साम्राज्य के। चलिए बारी बारी से हम लोग यहाँ पे देखते हैं। पहला है यहाँ पे बालाजी विश्वनाथ। बालाजी विश्वनाथ का टाइम पीरियड हो जाएगा यहाँ पे 1713 से लेके 1720, छोटा कार्यकाल है यहाँ पे। बाजीराव, बाजीराव का कार्यकाल हो जाएगा 1720 से लेके 1740 तक, काफ़ी बड़ा है, लेकिन उससे बड़ा यहाँ पे हो जाएगा बालाजी बाजीराव का। बालाजी बाजीराव का थोड़ा सा आप लोग देखते चले, बाजीराव प्रथम के बाद हो जाएगा बालाजी बाजीराव का।
1740 से लेके हो जाएगा यहाँ पे 1761 तक। नारायण राव का टाइम पीरियड यहाँ पे बहुत बड़ा नहीं है, 1772 से लेके 1773 तक। और माधव राम प्रथम का टाइम पीरियड है 1761 से लेके 1772 तक। तो यहाँ पे दिया गया है नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर का यहाँ पे चयन कीजिए। तो यहाँ पे काल क्रमानुसार यहाँ पे व्यवस्थित करना है, ना कि किसने अधिक लंबे समय तक शासन किया वैसे। तो यहाँ पे देख पा रहे हैं वन, उसके बाद टू, बालाजी बाजीराव दिया नहीं है तो चौथे नंबर पे हो जाएगा यहाँ पे नारायण राव और तीसरे नंबर पे हो जाएगा माधव राव। तो वन टू थ्री और four, one two three sorry four और थ्री होगा, ठीक है, वन टू फोर और थ्री। नेक्स्ट है यहाँ पे निम्नलिखित में से किसने नागरकोट के अभियान के दौरान फिरोज तुगलक द्वारा संकलित संस्कृत पुस्तकों के 300 खंडों का अनुवाद किया? ये नागरकोट को जो अटैक है, देखिए शुरू से ही मुस्लिम शासकों की नज़र वहाँ पे थी ही थी, और वर्तमान में देखेंगे इस नागरकोट को, ठीक है, इसी को यहाँ पे कांगड़ा के नाम से भी जाना जाता है, जहाँ पे देखा जाए तो प्रसिद्ध जो दुर्गा की मूर्ति है, काफ़ी फेमस मूर्ति है, ठीक है, और ज्वालामुखी जो मंदिर है वहीं पे स्थित है। तो इसके बारे में थोड़ा हम लोग समझने का प्रयास करते हैं। जैसे कि माना जाता है कि सर्वप्रथम मोहम्मद बिन तुगलक ने, एम बी टी मोहम्मद बिन तुगलक ने 1331 ईस्वी में कांगड़ा पे अर्थात नगरकोट पे यहाँ पे अटैक किया हुआ था। और वहाँ का जो भी शासक था, जैसे कि राय जो शासक था, राय शासक को रेवेन्यू वगैरह के लिए, ठीक है, मनाया हुआ था कि वही रेवेन्यू हमें पे करना है। लेकिन मोहम्मद बिन तुगलक की मृत्यु के पश्चात फिर अगला जो शासक बनेगा फिरोज शाह तुगलक, फिरोज शाह तुगलक जब बनेगा तो माना जाता है कि राय ने राजस्व देना बंद कर दिया, रेवेन्यू इसको देना बंद कर दिया, और इसी से खींचकर फिरोज शाह तुगलक ने 1361 ईस्वी के आसपास से पुनः नागरकोट पे यहाँ पे अटैक करेगा। अब इसको लेकर थोड़ा कंट्रोवर्सी है कि आखिर फिरोज शाह तुगलक क्यों अटैक किया। तो यहाँ पे अलग-अलग इतिहासकारों का अलग-अलग मत है। जैसे कि कुछ इतिहासकारों का मत है कि फिरोज तुगलक ने मुख्य रूप से जो राय था उसको वफादारी का पाठ पढ़ाने के लिए नागरकोट पे आक्रमण किया था। पहला यहाँ पे आर्गुमेंट दिया जाता है वफादारी का पाठ पढ़ाने के लिए, और इसके अलावा एक हिस्टोरियन है यहाँ पे ईश्वरी प्रसाद, उनके अनुसार बताया गया है कि फिरोज ज्वालामुखी मंदिर को लूटना चाहता था और नागरकोट के पीछे आक्रमण करने का उसका यही उद्देश्य था। तो दूसरा यहाँ पे लूटपाट को भी यहाँ पे बताया गया है। माना जाता है कि किले को अपने अधीन करने में फिरोज शाह तुगलक को लगभग छः महीने का देखिए समय लगा, छः महीने का समय लगा, जिसके बाद राय को सुल्तान की अधीनता स्वीकार करने के लिए मजबूर होना पड़ा और सुल्तान को वार्षिक राजस्व देने का वादा किया। तो फाइनली हम लोग देख रहे हैं रेवेन्यू एक मेन कारण है और माना जाता है कि संभवतः फिरोज ने उस स्थान के ज्वालामुखी मंदिर को नष्ट कर दिया। जैसे कि फरिश्ता का नाम आप लोगों ने जरूर सुना होगा। फरिश्ता के अनुसार उसने मंदिरों की मूर्तियों को तोड़ा भी था और इस अभियान के दौरान सुल्तान ने ज्वालामुखी मंदिर के पुस्तकालय से तीन सौ थ्री हंड्रेड संस्कृत पांडुलिपियाँ एकत्रित की और इसी पांडुलिपियों को इसने अजीजुद्दीन खान की मदद से, अजीजुद्दीन खान की मदद से दलेल फिरोजशाही शीर्षक के तहत उसका फारसी में अनुवाद किया। फारसी में अनुवाद किया किसके नाम से? दलेल ए फिरोज शाही, फिरोज शाही, ये नाम पूछा जा सकता है। नेक्स्ट, सूची वन को सूची टू से सुमेलित कीजिए तथा सूचियों को यहाँ पे नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर चुनिए। यहाँ पे एक तरफ पुस्तक दिया है और दूसरे तरफ यहाँ पे दिया है विषय। बहुत ही आसान है। जैसे कि नंबर वन है यहाँ पे मिराद ए सिकंदरी। मिराद ए सिकंदरी मुगल सम्राट जहांगीर के शासनकाल के दौरान लगभग 1611 ईस्वी में रचित एक ऐतिहासिक कृति है। इसमें राणा संगा तथा गुजरात का वर्णन आपको देखने के लिए मिल जाएगा। तो मिरात सिकंदरी का संबंध हो जाएगा यहाँ पे गुजरात विलय से। दूसरा है यहाँ पे बुरहान ए मासिर। नाम से ही लग रहा है कि बुरहान ए मासिर बहमनी सल्तनत के सॉरी बहमनी सल्तनत के इतिहास पर केंद्रित है और विशेष रूप से देखा जाए तो बहमनी साम्राज्य के प्रमुख प्रांतों में से एक खासकर अहमदनगर के इतिहास की जानकारी मिलती है। तो ये इसका सीधे सीधे हो जाएगा। उसके बाद है यहाँ पे रियाज उज रियाज उज सलातीन। यह जो पुस्तक है वास्तव में देखा जाए तो बंगाल में मुस्लिम शासन पर पहली ब्रिटिश युग की ऐतिहासिक पुस्तक मानी जाती है। यह 1788 में प्रकाशित हुई थी। रियाज उज सलातीन और गुलाम हुसैन सलीम जैतपुरी द्वारा लिखा गया है। बहुत इंपॉर्टेंट है यहाँ पे गुलाम हुसैन, गुलाम हुसैन सलीम जैतपुरी के द्वारा लिखा गया है। यह पुस्तक किस बारे में है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो बंगाल के इतिहास, खासकर और बंगाल में मुस्लिम शासन जो भी थे यहाँ पे, जैसे कि अगर माना जाए शुरुआती तौर पे तो मोहम्मद बिन बख्तियार खिलजी के आगमन से लेकर प्लासी की लड़ाई तक की अवधि को पूरा पूरा ये कवर करती है। लास्ट में है यहाँ पे रियाजुल इंसा जो बच गया, देख पा रहे हैं, महमूद गवां के पत्रों का संग्रह, जिसे कि बहमनी सल्तनत के एक प्रमुख राजनेता और प्रधानमंत्री कह सकते हैं, महमूद गवां द्वारा लिखे गए पत्रों का यह एक संग्रह है रियाजुल इंसा। नेक्स्ट है यहाँ पे खरीतादार कौन थे? देखिए काफ़ी इंपॉर्टेंट टर्मोलॉजी है। खरीतादार परगना के मुख्य अधिकारी, शाही महल का मुख्य संरक्षक, एक अधिकारी जिसे हिसाब किताब रखने का प्रशिक्षण दिया गया हो, शाही फरमानों का प्रेषक। इसका करेक्ट उत्तर हो जाएगा यहाँ पे सी, एक अधिकारी जिसे हिसाब किताब रखने का प्रशिक्षण यहाँ पे दिया गया हो। देखिए खरीदार का जो संबंध है देखा जाए तो मध्यकाल से, मध्यकाल से होगा, मध्यकाल से होगा, क्योंकि मध्यकालीन भारत में खरीदार शब्द एक अधिकारी कह सकते हैं या फिर वर्तमान में जैसे मुनीब जो लोग होता है, ठीक है, उसी को संदर्भित करता है, खासकर शासकों के समय, जो कि राजस्व कर हो गया, लेन देन से संबंधित खातों और अभिलेखों को रखने के लिए जिम्मेदार था। खरीदार इसके अलावा राजस्व आकलन, भूमि माप, जो भी कर वगैरह जो भी संग्रह था, ठीक है, सबका ये पूरा रिकॉर्ड रखा करता था। निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? नंबर वन है यहाँ पे इल्तुतमिश, इल्तुतमिश रजिया का पिता, बिल्कुल सही है। उसके बाद है यहाँ पे गुलबदन बेगम, बाबर की बेट, आ, बेटी, बिल्कुल सही है, ठीक है, बाबर की बेटी हो गई तो अकबर की बुआ ही हो गई। हमीदा बानो बेगम, ये देखिए कितना और ऑप्शन दिया हुआ है, अलाउद्दीन खिलजी की पत्नी, यही है यहाँ पे सही सुमेलित नहीं है, करेक्ट उत्तर हो जाएगा सी। तो हमीदा बागम, सॉरी, हमीदा बानो बेगम कौन थी? तो याद रखिएगा दूसरे मुगल बादशाह हुमायूं की पत्नी, हुमायूं की ये वाइफ थी, पत्नी थी। वह तीसरे मुगल बादशाह अकबर की क्या हो जाएगी, माँ हो जाएगी। हम लोग रिलेशनशिप को ठीक है सामंजस्य करने का प्रयास कर रहे हैं। अब यहाँ पे ध्यान रखना है कि हमीदा बानो को आ, मरियम, मरियम मकानी के रूप में भी जाना जाता है, मरियम मकानी के रूप में भी जाना जाता है। और ये बोलता था उसका बेटा अकबर, और मरियम का अर्थ है यहाँ पे मासूमियत का प्रतीक, अकबर ने ही यहाँ पे बताया हुआ था, मासूमियत का प्रतीक।
प्रारंभ में माना जाता है कि चूँकि हुमायूं का ऑलरेडी विवाह हो चुका था, ध्यान रखिएगा, ठीक है, बेगा बेगम से, सर सबसे पहले बेगा बेगम से, तो जब प्रस्ताव गया हमीदा बानो बेगम से, ठीक है, हुमायूं के लिए कि भाई शादी कर लो हुमायूं से, तो हमीदा बानो बेगम ने मना कर दिया था, लेकिन बाद में वह मान गई और इसी हमीदा बानो बेगम से, ठीक है, इसका पुत्र हुआ अकबर। अकबर इतिहासकारों के द्वारा द ग्रेट अकबर भी लगाया जाता है। और हमीदा बानो बेगम की मृत्यु 1604 में, 1604 में सहरयार, सहरयार जब आगरा में हुआ, आगरा में हुआ तो इसकी कब्र को ध्यान रखिएगा, इसकी कब्र को हुमायूं के मकबरे में दफना दिया गया, हुमायूं के मकबरे में बना दिया गया, दफना दिया गया, एक ही साथ यहाँ पे कर दिया गया। निम्नलिखित में से कौन महिला स्वतंत्रता सेनानी भारत छोड़ो आंदोलन से संबंधित नहीं है? बहुत फेमस प्रश्न है। मातंगिनी हाजरा, कनकलता बरुआ, अरुणा आसफ अली, इसके अलावा है शांति घोष। इसका करेक्ट उत्तर हो जाएगा यहाँ पे शांति घोष। लेकिन एक एक ऑप्शन के बारे में हम लोग चर्चा करेंगे। नंबर वन हम लोग बात करें यहाँ पे मातंगिनी हाजरा की। मातंगिनी हाजरा की तो ये भी एक कह सकते हैं कि लीजेंड के रूप में, एक क्रांतिकारी के रूप में मौजूद थी उस समय। खासकर भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान उनतीस दिसंबर, उनतीस दिसंबर 1942 को तामलुक पुलिस स्टेशन के सामने, तामलुक पुलिस स्टेशन के सामने ब्रिटिश भारतीय पुलिस द्वारा गोली मारी जाने तक वो भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन में भाग लेती रही, लिया, जब तक इनकी मृत्यु ना हो गई। तो ध्यान रखेंगे, ठीक है। कुछ और भी इनके बारे में जानकारियां हैं। इनको प्यार से गांधी बूढ़ी के नाम से जाना जाता है या फिर बूढ़ी गांधी दे देगा। बूढ़ी गांधी का संबंध किससे है? तो मातंगिनी हाजरा से है। थोड़ा और पीछे की चीज़ों को देखते हैं। 1905 में ध्यान रखिएगा, वह गांधीवादी के रूप में भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन में सक्रिय रूप से रुचि लेने लगी थी और 1932 के समय, ये तो टाइम पीरियड आपको ध्यान रखना होगा, 1932 के समय जब असहयोग आंदोलन का दौर चल रहा था तो उन्हें नमक अधिनियम के तहत, ठीक है, तोड़ने के आरोप में भी गिरफ्तार किया गया था। उसके बाद है यहाँ पे कनकलता बरुआ। कनक लता बरुआ, इनके भी बारे में देख लीजिए कुछ इंपॉर्टेंट बातें। 1942 में, 1942 में भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान राष्ट्रीय ध्वज वाले जुलूस का नेतृत्व करते हुए ब्रिटिश पुलिस ने इन्हें भी यहाँ पे गोली मार दिया था। ध्यान रखिएगा, कनकलता बरुआ, ठीक है। इनको बीरबाला शहीद भी कहा जाता है, वीर बाला शहीद भी कहा जाता है। इनका जन्म देखा जाए यहाँ पे तो असम के अविभाजित दारंग जिले के बोरंगबाड़ी गांव में कृष्णकांता और कर्णेश्वरी बरुआ की बेटी के रूप में हुआ था। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अरुणा आसफ अली, बार बार मुझे जब भी इनका नाम आता है रेडियो संचालन के लिए ही आता है, खासकर 1942 के समय जब गांधी के द्वारा ऑलरेडी बोला गया था कि जैसे ही आंदोलन शुरू होगा तो सारे ही नेताओं को जेल में डाल दिया जाएगा, तो फिर यहाँ पे स्वतःस्फूर्त आंदोलन के रूप में खुद ही व्यक्तियों को यहाँ पे सामने आना होगा। तो अरुणा आसफ अली ने वही काम किया। उन्नीस सौ उन्नीस सौ बयालीस में भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान बॉम्बे में के जो ग्वालियर टैंक मैदान में भारतीय राष्ट्रीय ध्वज की मेजबानी की इन्होंने, और भारतीय स्वतंत्रता के लिए एक प्रसिद्ध कह सकते हैं कि व्यक्तित्व बना दिया, चेहरा बना दिया। आसफ अली से शादी करने के बाद इनकी शादी हुई थी आसफ से, पूरा नाम इसीलिए इनका हो गया अरुणा आसफ अली। आसफ अली से शादी करने के बाद वह भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस में शामिल हो गई और नमक सत्याग्रह के सार्वजनिक जुलूसों में भाग लिया। 1931 का जब 1931 का जब गांधी इरविन समझौता होगा तो उसके उल्लंघन में उनको यहाँ पे कैद कर लिया जाएगा और उसमें एक कंडीशन था बाद में, ठीक है, कि सभी राजनीतिक कैदियों को यहाँ पे रिहा किया जाएगा, तो छोड़ा भी गया। लास्ट में देखिए यहाँ पे शांति घोष, जो कि इस प्रश्न का उत्तर है। शांति घोष बंगाल में कह सकते हैं जब उस समय सूर्य सेन के नेतृत्व में, यहाँ पे मैं आपको याद होगा सूर्य सेन चटगांव शस्त्रागार, ठीक है, तो सूर्य सेन के नेतृत्व में युवा महिलाओं को बड़े पैमाने पर यहाँ पे देखा जाए, ठीक है, तो भागीदारी यहाँ पे की गई। उसी में देखेंगे यहाँ पे तो दो लड़कियाँ थी, जैसे शांति घोष और एक का नाम है सुनीति चौधरी। सुनीति चौधरी, इनको पूरी तरीके से देश भावना के, देशभक्ति की भावना से प्रेरित किया गया। और दिसंबर 1931 में, दिसंबर 1931 में देखेंगे तो जिला मजिस्ट्रेट की इनकी गोली मारकर यहाँ पे हत्या कर दी गई थी इन लोगों के द्वारा। तो उस समय नाबालिग थी तो इनको फांसी की सज़ा तो नहीं हुआ। वैसे ही इसी संगठन से यहाँ पे सूर्य सेन के नेतृत्व में जुड़े हुए थे, जैसे प्रीति लता वाडेकर, ध्यान रखिएगा, इनकी छापेमारी के दौरान मृत्यु हो गई। एक और नाम है कल्पना दत्त। कल्पना दत्त को यहाँ पे गिरफ्तार कर लिया गया था छापेमारी के दौरान और सूर्य सेन सेन के साथ मुकदमा चलाया गया और आजीवन कारावास की यहाँ पे सज़ा भी दी गई। तो कुछ इंपॉर्टेंट नाम है, देखिए जब भी महिलाओं से रिलेटेड टॉपिक है, चाहे पहले आज, ठीक है, हमेशा ही कोई ना कोई एग्जाम पूछता ही पूछता है, तो यहाँ पे आपको फोकस देना ही देना होगा।
अठारह के दौरान बरेली उत्तर प्रदेश में विद्रोह का नेता कौन था? ये तो बहुत ही आसान सा प्रश्न है। नाना साहब है, खान बहादुर खान है, हजरत महल है, कुंवर सिंह है। तो बरेली उत्तर प्रदेश में विद्रोही का नेता यहाँ पे कौन था? खान बहादुर खान। खान बहादुर खान। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह की बात कर ले तो फिर वही सारी कहानी है। 10 मई अठारह सौ सत्तावन को मेरठ की छावनी से शुरू हुआ और 11 मई को आते आते यहाँ पे दिल्ली तक फैल गया और बहादुर शाह जफर को भारत का सम्राट घोषित कर दिया गया। अब यहीं से शुरुआत है, कई हिस्सों में यह विद्रोह फैलते चला गया, खासकर उत्तर भारत के क्षेत्रों में। जैसे कि कानपुर में देखेंगे, नाना साहब ने तात्या टोपे के साथ विद्रोह का नेतृत्व किया। वैसे ही यहाँ पे इलाहाबाद में देखेंगे, इलाहाबाद में मौलवी लियाकत अली ने। वैसे ही यहाँ पे अवध में देखेंगे बेगम हजरत महल के नेतृत्व में। वैसे ही बिहार में देखेंगे, खासकर बीपीएससी काफ़ी फेमस प्रश्न है, चहेता प्रश्न है, ठीक है, कुंवर सिंह के नेतृत्व में यहाँ पे जगह जगह किया गया। निम्नलिखित में से कौन सी घटना कालानुक्रमिक क्रम में अंतिम थी? अंतिम थी मोपला विद्रोह, खिलाफत आंदोलन, होम रूल आंदोलन, इसके अलावा है जालियांवाला बाग नरसंहार। तो अगर थोड़ा बहुत आपको देखिए रटने की जरूरत नहीं, कॉन्सेप्ट आपका क्लियर होना चाहिए, क्योंकि होम रूल आंदोलन तो बहुत पहले हो चुका था, जालियांवाला बाग नरसंहार भी पहले हो चुका था। खिलाफत आंदोलन से ही लिंक करना होगा आपको मोपला विद्रोह, क्योंकि खिलाफत आंदोलन को ही एक कारण माना जाता है मोपला विद्रोह को भड़काने में। तो मोपला विद्रोह अंतिम अंतिम घटना थी। चलिए बारी बारी से हम लोग यहाँ पे देख लेते हैं। तो इसको मैं सीक्वेंस के रूप में बताने की कोशिश करता हूँ। सबसे पहले होगा यहाँ पे होम रूल आंदोलन। होम रूल आंदोलन जो कि 1916 में शुरू हो चुका था, जो दो लोगों ने काफ़ी बढ़ चढ़ के हिस्सा लिया। एक तो हो जाएगा बाल गंगाधर तिलक, बीजीटी, बाल गंगाधर तिलक ने अप्रैल अप्रैल 1916 में 1916 में होम रूल लीग की शुरुआत की। तिलक का होम रूल आंदोलन देखा जाए तो लगभग ये दक्षिण के क्षेत्रों में या फिर प्रांतीय क्षेत्रों में सीमित था, महाराष्ट्र, कर्नाटक, मध्य प्रांत, बरार में। वहीं यहाँ पे अगर हम लोग बात करते हैं एनी बेसेंट की, एनी बेसेंट की तो इनके द्वारा सितंबर से शुरू किया गया था। ये हो जाएगा अप्रैल से, और एनी बेसेंट ने शुरू किया था यहाँ पे सितंबर महीने से पूरे भारत में। जो भी क्षेत्र यहाँ पे बाल गंगाधर तिलक के द्वारा छोड़ दिया गया था, ठीक है, उन सारे ही क्षेत्रों पे एनी बेसेंट के द्वारा होम रूल आंदोलन की शुरुआत की गई। उद्देश्य यही था, स्वशासन को प्राप्त करना है। उसके बाद दूसरे नंबर पे होगा यहाँ पे जालियांवाला बाग नरसंहार, आपको ध्यान भी होगा 1919 में लगभग 13 अप्रैल वहीं बैसाखी के दिन के समय यहाँ पे किया गया था, जब British brigadier general Reginald Dyer, बहुत कंफ्यूजन होता है यहाँ पे, ठीक है, रेजिनाल्ड डायर ने बिना किसी चेतावनी के अपने सैनिकों को भीड़ पर गोली चलाने का आदेश दिया हुआ था। उन पीड़ितों की याद में देखेंगे तो आज वहाँ पे सार्वजनिक उद्यान स्थापित कर दिया गया है। उन्नीस सौ इक्यावन में ही देखेंगे तो नरसंहार के पीड़ितों की याद में स्थापित किया गया था। उसके बाद है यहाँ पे खिलाफत आंदोलन, जो कि 1919 में शुरू हुआ था अली बंधुओं के नेतृत्व में, जिनका नाम था शौकत अली और मोहम्मद अली। इसमें और भी लोग थे जैसे कि मौलाना आज़ाद, अजमल खान और हसरत मोहानी, सब के सब ये खिलाफत कमेटी के ही मेंबर हुआ करते थे। और इनका उस समय देखिए जो उद्देश्य था कि ब्रिटिश सरकार को तुर्की के प्रति अपना रवैया बदलने के लिए मजबूर किया जाए, और यहीं से गांधी ने इस आंदोलन को समर्थित किया, समर्थन दिया और महात्मा गांधी ने इसे असहयोग आंदोलन से जोड़ने की मांग भी की। अब यहाँ पे लास्ट में हो जाएगा यहाँ पे मोपला विद्रोह। मोपला विद्रोह 1921 में, ध्यान से देखते चलिए, 1921 में केरल में खिलाफत आंदोलन का ही एक कह सकते हैं कि विस्तारित संस्करण था। मोपला लोग आपको ध्यान होना चाहिए ना कि देखिए शुरुआत से ही देखेंगे जो मुस्लिमों का व्यापार होता था पूरा का पूरा इधर हम लोग चाहे हम लोग बात कर ले साउथ ईस्ट एशिया की बात कर ले, तो ये लोग जहाज़ वगैरह जो भी लेके जाता था इधर से ही लेके जाता था, ठीक है। आपको याद होगा कि किस तरीके से मोहम्मद बिन कासिम आया हुआ था, कि कैसे यहाँ पे जो आ, जो शासक हुआ करता था यहाँ पे दाहिर, ठीक है, उस पर ब्लेम किया गया था, लगाया गया था। देखेंगे उसी समय से यहाँ पे इन सारे क्षेत्रों में बहुत सारे मुस्लिम जो व्यापारी लोग थे आने लगे थे और आके यहाँ पे बस भी गए थे इन्हीं मोपला वाले, ठीक है, जो कह सकते हैं कि मालाबार का जो क्षेत्र है इन्हीं सारे क्षेत्रों में तो उनकी संख्या बढ़ती गई बढ़ती गई, ध्यान रखना है आपको। अब 1921 में देखेंगे तो केरल में खिलाफत आंदोलन का एक तरीके से कह सकते हैं विस्तारित संस्करण था। ब्रिटिश सरकार ने उस समय जो भी कांग्रेस का अधिवेशन होता था, खिलाफत की बैठक होता था, उस समय पूरी तरीके से उसको यहाँ पे अवैध घोषित कर दिया था। लेकिन ध्यान रखना है खिलाफत की बैठक ने ही मोपला कहे जाने वाले मुस्लिम किसानों में इतनी यहाँ पे सांप्रदायिक भावना को यहाँ पे जन्म दे दिया, सांप्रदायिकता को पूरी तरीके से इसने क्या कर दिया, बढ़ा दिया। और जुलाई 1921 तक पूरी तरीके से यह हिंदू विरोधी आंदोलन बन गया, हिंसाएं शुरू हो गई और मोपलाओं ने पुलिस स्टेशनों पर हमला कर दिया और उन्हें अपने नियंत्रण में लेना चाहा। कुछ इंपॉर्टेंट मोपला नेता है, नाम पूछा जा सकता है, जैसे कि नंबर वन है यहाँ पे वरियान कुनाथ, वरियान वरियान कुनाथ। इसके अलावा यहाँ पे हो जाएगा कुंजा हम्मद, कुंजा अहमद, कुमारन पथोर, कुमारन पथोर, ऐसे कुछ याद रखेंगे। अली मुसलियार, अली मुसलियार। आजकल एग्जाम का कोई भरोसा नहीं है, काफ़ी इंपॉर्टेंट ये भी, ठीक है, घटना है, मोपला विद्रोह, नाम पूछा जा सकता है। कैप्टन हॉकिंस के संदर्भ में, कैप्टन हॉकिंस के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही है? वह 1611 में जेम्स प्रथम के दूत के रूप में भारत आया हुआ था। 1611 में दिया है, 1611 में नहीं था, 1607 में ही देखेंगे विलियम्स हॉकिंस ने ईस्ट इंडिया कंपनी के लिए सूरत और अदन की यात्रा पर इंग्लैंड के राजा, जो कि उस समय जेम्स प्रथम ही हुआ करता था, पूरा उपहारों से लदे जहाज, जो कि उसके जहाज़ का नाम था हेक्टर जहाज, हेक्टर जहाज़ से वो भारत आया हुआ था। जब भारत आया तो ध्यान रखिएगा, ठीक है, और जहांगीर ने पूरी तरीके से उसका स्वागत किया अपने दरबार में। और ऐसा माना जाता है कि सम्राट और हॉकिंस के बीच चर्चा तुर्की भाषा में हुई, क्योंकि दोनों भाषा के अच्छे जानकार थे। तो इस लिहाज से देखा जाए तो केवल और केवल दूसरा ही ऑप्शन सही होगा। करेक्ट उत्तर यहाँ पे हो जाएगा बी। नेक्स्ट, नेताजी सुभाष चंद्र बोस द्वारा आज़ाद हिंद फौज के हिस्से के रूप में गठित महिला रेजिमेंट का नाम क्या था? वीरांगना रेजिमेंट, रानी झांसी रेजिमेंट, रानी भवानी रेजिमेंट, भारत माता रेजिमेंट। तो इसका करेक्ट उत्तर हो जाएगा यहाँ पे बी, रानी झांसी रेजिमेंट। झांसी रेजिमेंट की रानी कह सकते हैं, ठीक है, भारतीय राष्ट्रीय सेना की महिला रेजिमेंट थी जो 1942 में, ये डेट बहुत इंपॉर्टेंट है, 1942 में दक्षिण पूर्व एशिया में भारतीय राष्ट्रवादियों द्वारा सशस्त्र बल था, जिसका उद्देश्य था जापानियों की मदद से, जापानियों की मदद से औपनिवेशिक भारत को आज़ाद कराना, औपनिवेशिक भारत को आज़ाद कराना। इसमें एक नाम है, ठीक है, आ, महिला का, कैप्टन लक्ष्मी स्वामीनाथन, कैप्टन लक्ष्मी स्वामीनाथन, स्वामीनाथन, ठीक है, इनको लक्ष्मी सहगल के नाम से भी जाना जाता है, लक्ष्मी सहगल के नाम से भी जाना जाता है, ठीक। इनके नेतृत्व में जो यूनिट था जुलाई 1943 को, जुलाई 1943 को, ठीक है, दक्षिण पूर्व एशिया में प्रवासी भारतीय आबादी के स्वयं सेवकों से ही यहाँ पे पूरी तरीके से बनाया गया था।
नेक्स्ट प्रश्न है, ई बी रामास्वामी नायकर के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है? ई बी रामास्वामी नायकर, पूरा नाम है यहाँ पे ईरोड वेंकट, ईरोड वेंकट वेंकट रामास्वामी, रामास्वामी पेरियार। ये अब तो आपको समझ में आ ही गया होगा, पेरियार यही है। उन्होंने असहयोग आंदोलन में हिस्सा लिया, बिल्कुल करेक्ट है। उन्होंने 1925 में कांग्रेस भी छोड़ दी, ये भी बिल्कुल करेक्ट है। तो करेक्ट उत्तर हो जाएगा यहाँ पे ए, एक और दो दोनों। इनके बारे में थोड़ा हम लोग देखने का प्रयास करते हैं। असहयोग आंदोलन के दौरान बोल रहा है, जब 1920 में 1920 में महात्मा गांधी द्वारा भारत में ब्रिटिश औपनिवेशिक शासन के खिलाफ एक राष्ट्रव्यापी सविनय अवज्ञा अभियान के रूप में शुरू किया गया था, तो पूरी तरीके से इनके द्वारा यहाँ पे पार्टिसिपेट किया ही किया गया था। जैसे कि दक्षिण भारत में कुछ इंपॉर्टेंट नाम है, E V Ramaswamy Naicker, C Rajagopalachari, C Rajagopalachari और एस सत्यमूर्ति, एस सत्यमूर्ति। ऐसे बहुत सारे आपको नाम देखने के लिए मिल जाएंगे जो तमिलनाडु में असहयोग आंदोलन के महत्वपूर्ण नेता थे। सी राजगोपालाचारी देखेंगे तो नमक कानून में, ठीक है, तिरुचिरापल्ली के साइड भी इनके द्वारा नेतृत्व किया गया था। उन्होंने स्वतंत्रता के लिए बड़े आंदोलन के हिस्से के रूप में समर्थन जुटाने, विरोध प्रदर्शन आयोजित करने और ब्रिटिश औपनिवेशिक सरकार के साथ असहयोग की वकालत करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। लेकिन पेरियार ने 1925 में 1925 में सामाजिक असमानताओं को संबोधित करते और हाशिए के समूहों को प्रतिनिधित्व करने के लिए कांग्रेस के नेतृत्व के दृष्टिकोण से असंतोष के कारण भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को यहाँ पे छोड़ दिया। कुल मिला के देखा जाए ठीक है, हाशिया में रहने वाले लोग, खासकर निचले जाति के जो रहने वाले लोगों के लिए, ठीक है, अंबेडकर टाइप का इनको भी मसीहा माना जाता है, ठीक है। उनका मानना था कि कांग्रेस ने जाति आधारित भेदभाव और सामाजिक न्याय के मुद्दे को पर्याय रूप से संबोधित नहीं किया, जिसके कारण उन्होंने तमिलनाडु में द्रविड़ लोगों के अधिकारों और स्वाभिमान के लिए द्रविड़ कजगम डिक्के द्रविड़ कजगम की स्थापना भी की। नेक्स्ट, 1918 में संयुक्त प्रांत किसान सभा का गठन निम्नलिखित में से किस नेता के द्वारा किया गया? स्वामी सहजानंद सरस्वती, बाबा रामचंद्र, इंद्र नारायण द्विवेदी, पंडित जवाहरलाल नेहरू। अब 1918 में दिया है संयुक्त प्रांत किसान सभा का गठन। इसमें जनरली स्टूडेंट स्वामी सहजानंद सरस्वती लगाएंगे, लेकिन ये गलत होगा। इसका करेक्ट उत्तर हो जाएगा यहाँ पे इंद्र नारायण इंद्र नारायण द्विवेदी। दिया है संयुक्त प्रांत में, तो करेक्ट उत्तर हो जाएगा यहाँ पे इंद्र नारायण द्विवेदी। इंद्र नारायण द्विवेदी देखा जाए, ठीक है, मदन मोहन मालवीय और गौरीशंकर मिश्र ने 1918 के लखनऊ में उत्तर प्रदेश किसान सभा की स्थापना की हुई थी। इसमें देखें जाए तो किसमें किसानों से संबंधित कई जाति समूह शामिल थे।
जून 1919 तक यूपी किसान सभा की 450 शाखाएं खुल चुकी थी। अन्य प्रसिद्ध नेता भी थे जैसे कि बाबा रामचंद्र, नाम सुना ही होगा आप लोगों ने, बाबा रामचंद्र, दुर्गापाल, दुर्गापाल। इसके अलावा हो जाएगा यहाँ पे झिंगुरी सिंह, झिंगुरी सिंह। ऐसे कुछ इंपॉर्टेंट नाम है। निम्नलिखित में से किस अधिनियम द्वारा 120 सदस्यों वाले चैम्बर ऑफ प्रिंसेज की, चैम्बर ऑफ प्रिंसेज की यहाँ पे व्यवस्था की गई थी? 1919 का अधिनियम, उन्नीस सौ, सॉरी, सत्रह सौ तिरानवे, उन्नीस सौ नौ, अठारह सौ तिरपन। इसका करेक्ट उत्तर हो जाएगा यहाँ पे 1919 का अधिनियम। इस 1919 के अधिनियम को यहाँ पे मोंटेस्क्यू चेम्सफोर्ड सुधार के नाम से भी यहाँ पे जाना जाता है। हम लोग जानने का प्रयास करते हैं कि चैम्बर ऑफ प्रिंसेज क्या है। तो देखिए यहाँ पे एक तरफ तो, तो यहाँ पे ब्रिटिश सरकार, ब्रिटिश सरकार, और दूसरे तरफ थी यहाँ पे देसी रियासत, देसी रियासत। तो एक तरीके से कह सकते हैं कि ये बीच का कम्युनिकेशन मार्ग था जिसका नाम था chamber of princes, chamber of princes. इसको आप लोग समझ गए होंगे बिल्कुल आसानी से। और इसको लाया गया था 1919 के भारत सरकार अधिनियम के द्वारा ही इसको लाया गया था। इसमें देखा जाए तो टोटल 120 सदस्य थे और चैम्बर ऑफ प्रिंसेज की प्रणाली भारत सरकार अधिनियम 1921 द्वारा यहाँ पे बनाई गई थी। ये भी आपको ध्यान में रख के चलना है। इसका कार्य क्या था? तो जैसे कि शासन हो गया, संघीय ढांचे और संवैधानिक सुधारों से जुड़े मामलों पर चर्चा करती थी और चैम्बर ने रियासतों और ब्रिटिश सरकार के बीच संवाद और बातचीत के लिए एक मंच के रूप में कार्य किया। अब इसमें देखेंगे तो रियासतों के जो भी शासक होते थे, रियासतों के जो शासक होते थे अपनी चिंताओं को व्यक्त करते थे, विधायी प्रक्रिया में भाग लेने और ब्रिटिश औपनिवेशिक अधिकारियों के साथ बातचीत करते थे। ठीक है, तो आप लोग इतना जरूर ही आइडिया लग गया होगा। निम्नलिखित में से कौन एक अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का स्थान है और विद्रोह का आरंभ? देख रहे हैं कि सही सुमेलित नहीं है। जैसे लखनऊ है 4 जून अठारह सौ सत्तावन, बिल्कुल करेक्ट है। झांसी दिया हुआ देखिए 11 मई अठारह सौ सत्तावन, यही गलत हो जाएगा। थोड़ा सा इसको हम लोग डिटेलिंग करने का प्रयास करते हैं। 29 मार्च को, 29 मार्च अठारह सौ सत्तावन को बैरकपुर में, बैरकपुर में जो कि 19वीं इन्फेंट्री ने यहाँ पे शुरू की थी इनफील्ड राइफल के प्रयोग के लेके, और पैदल सेना ने पूरी तरीके से इसको भंग कर दिया था। और बैरकपुर में देखा जाए यहाँ पे, ठीक है, तो वहाँ पे फिर ये आ, हमला शुरू कर दिया गया, गोलीबारी शुरू हो गई, ठीक है, कुछ अंग्रेज लोग भी मारे गए, फैलता चला गया। और ये दस मार्च, सॉरी, दस मई अठारह सौ सत्तावन को ये मेरठ में ये आग भड़क गई। 11 मई को दिल्ली में आग फैल गई।
ग्यारह मई अठारह सौ सत्तावन को, और बहादुर शाह जफर को जैसे आपको पता है, ठीक है, कि पूरे भारत का नेता भी घोषित कर दिया गया। तो यहाँ पे झांसी का रहा है ग्यारह मई अठारह सौ सत्तावन को, ऐसे थोड़े हो गए इतनी जल्दी, ठीक है, समय लगेगा यहाँ पे झांसी आने में, ठीक है, लगभग जून का समय आ गया था। जून अठारह सौ सत्तावन में बारहवीं बंगाल नेटिव इन्फेंट्री के विद्रोहियों ने, ठीक है, झांसी के स्टार किले पर यहाँ पे कब्जा कर लिया हुआ था। उसमें जो भी खजाना पत्रिका, ठीक है, सब यहाँ पे लूट लिया गया था। संगीत की टप्पा शैली निम्नलिखित में से किस मुगल सम्राट के दरबार में परिष्कृत एवं विकसित हुई? टप्पा शैली जहांगीर, शाहजहां, मोहम्मद शाह, इसके अलावा है अकबर। इसका करेक्ट उत्तर हो जाएगा यहाँ पे सी, मोहम्मद शाह। टप्पा जो शैली है काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड शैली मानी जाती है, ठीक है, जैसे कि टप्पा टप्पा बोला जाता है, ठीक है। पश्तो लोक साहित्य का सबसे पुराना शैली है, पश्तो लोक साहित्य का, पश्तो लोक साहित्य का, जो कि माना जाता है कि, ठीक है, पंजाब के क्षेत्रों में, ठीक है, ऊंट सवार के लोक गीतों से उत्पन्न हुआ था। पूछा जा सकता है ऊंट सवार के लोक गीतों से, लोक गीतों से यह उत्पन्न हुआ था। गायन की टप्पा शैली कानों को आकर्षित करती है, इसका काफ़ी शानदार सुर और राग है और किसी भी प्रेमी को स्वाभाविक सी बात है संगीत प्रेमी उसको अट्रैक्ट करेगी ही करेगी। संगीत की टप्पा शैली को ही आगे चल के थोड़ा पुरस्कृत किया गया, थोड़ा बहुत उसमें फिल्ट्रेशन किया गया और देखेंगे तो आगे चल के मुगल, मुगल सम्राट मोहम्मद शाह के शाही दरबार में, शाही दरबार में और बाद में अवध के नवाब आसफ जौला के, ठीक है, आसफ जो दौला होता था, ठीक है, उसके दरबारी गायक मियाँ गुलाम नबी सोरी या सोरी मियाँ द्वारा पेश किया गया था। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा कवयित्री रचनाएं सही सुमेलित यहाँ पे नहीं है? नंबर वन है यहाँ पे दयाबाई विनय मल्लिका, ये बिल्कुल करेक्ट है। दयाबाई की रचनाएं विनय मल्लिका और यहाँ पे दयबोध भी है, दयबोध है तथा सहजोबाई की रचना सहज प्रकाश, ठीक है। वहीं देखा जाए तो महात्मा चरण दास की शिष्या है ये, ठीक है, ध्यान रखिएगा। सहजोबाई है यहाँ पे सहज प्रकाश, जैसे अभी मैंने मेंशन भी किया हुआ था, ठीक है, इन्हीं के द्वारा रचना किया गया था। उनके नाम के अनुसार जो सरलता का सार देख रहे हैं, सहज प्रकाश, सहजोबाई सरल रूप से सरलता का सार बताती है। उनकी कविता एक प्राकृतिक शैली, प्राकृतिक शैली और प्रत्यक्ष भावनात्मक अभिव्यक्ति द्वारा चिन्हित किया गया है।
उसके बाद है यहाँ पे सोन कुमारी स्वर्ण बेली की कविता, ये ये भी सही सुमेलित है। लास्ट है यहाँ पे गंगा बाई गणेश देव लीला, गंगा बाई गणेश देव लीला, ये करेक्ट स्टेटमेंट नहीं है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो सही सुमेलित यही नहीं है, करेक्ट उत्तर हो जाएगा यहाँ पे डी। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म विचारक या प्रस्तावक कह सकते हैं, सुमेलित है। नंबर वन है यहाँ पे वैशेषिक पतंजलि, वैशेषिक दिया हुआ है पतंजलि, तो गलत हो जाएगा यहाँ पे। वैशेषिक का संबंध यहाँ पे हो जाएगा कणाद से, वैशेषिक का संबंध हो जाएगा यहाँ पे ऋषि कणाद से, जिन्हें कश्यप के नाम से भी जाना जाता है। और मुख्य रूप से देखा जाए इसमें तो तत्व मीमांसा, सत्ता मीमांसा और वास्तविकता की प्रकृति से संबंधित है। इसमें ही यहाँ पे एटम का सिद्धांत दिया गया है, ध्यान रखिएगा, परमाणु के सिद्धांत को यहाँ पे दिया गया है, बताया गया है कि ब्रह्मांड में हर चीज़ परमाणुओं से बनी होती है, जो विभिन्न वस्तुओं और संस्थाओं को बनाने के लिए गठबंधन और बातचीत करते हैं। दूसरा दिया है न्याय का संबंध गौतम से, बिल्कुल सही है, यही करेक्ट सुमेलित है। न्याय दर्शन तार्किक तर्क और विश्लेषण के माध्यम से ज्ञान और समझ की खोज पर केंद्रित है। इसका उद्देश्य ज्ञान के वैध प्रमाण को, उसके स्रोत को, ठीक है, प्रूफ करना है, स्थापित करना है। मीमांसा का संबंध दिया है कणाद से, जबकि ये भी गलत हो जाएगा। मीमांसा का संबंध यहाँ पे हो जाएगा, ठीक है, और जैमिनी से, जैमिनी से इन्हीं के द्वारा स्थापित किया गया था। इसमें मुख्य रूप से वैदिक ग्रंथों और अनुष्ठानों की व्याख्या किया गया है। उत्तर मीमांसा है यहाँ पे कपिल, ये भी गलत दिया है। उत्तर मीमांसा का संबंध यहाँ पे ध्यान रखिएगा बदरायण से हो जाएगा, बदरायण से हो जाएगा। इसमें बताया गया है कि शरीरधारी आत्मा के लिए उन साधनों और उपासनाओं का संकेत है जिनके द्वारा वह अपने ब्रह्मत्व का अनुभव कर सकता है। इसका नाम, ठीक है, वेदांत दर्शन के कारण ही पड़ा। नेक्स्ट है यहाँ पे पुराणों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पे कौन सा सही है। विष्णु पुराण से मौर्य वंश की जानकारी मिलती है, बिल्कुल करेक्ट है। देखा जाए विष्णु पुराण तो इसमें कई सारे पुराण हैं, ठीक है, भागवत पुराण, नारद पुराण जैसे ग्रंथ शामिल है जो जो मुख्य रूप से भगवान विष्णु और उनके अवतारों पर केंद्रित है। इस पुराण में मौर्य वंश के बारे में जानकारी मिलती है। तो आपको पता है कि मौर्योत्तर काल से धीरे धीरे ब्राह्मण धर्म का उत्थान होने लगा। गुप्त काल में तो बड़ी तेजी से मंदिर वगैरह बनने लगा, तो उसको उस समय तक आते आते पुनः ब्राह्मण धर्म को यहाँ पर स्टेबलाइज करने का प्रयास किया जा रहा था। तो बहुत सारे उस समय पुराण वगैरह, ठीक है, कह सकते हैं कि अलग अलग जो दशावतार हो गया, ठीक है, उस सब की यहाँ पे चर्चा की जाने लगी।
इसके अलावा यहाँ पे वायु पुराण गुप्त वंश की शासन व्यवस्था पर प्रभाव, सॉरी, व्यवस्था पर प्रकाश डालता है, ये भी बिल्कुल सही है। यहाँ पे वायु पुराण मुख्य रूप से वैष्णव परंपरा पर ध्यान देने के साथ भगवान विष्णु की पूजा और महिमा के लिए समर्पित है। इस पुराण में विशेष रूप से गुप्त वंश की शासन व्यवस्था की जानकारी मिलती है। तो इस प्रकार देखा जाए तो दोनों दोनों करेक्ट उत्तर हो जाएगा डी। नेक्स्ट यहाँ पे चरक संहिता कितने अध्याय और खंडों में विभाजित है? तो चरक संहिता में देखेंगे तो टोटल 120 अध्याय है और 8 खंड है। करेक्ट उत्तर यहाँ पे हो जाएगा बी। 8 खंड का नाम पूछा जा सकता है, जैसे कि नंबर 1 यहाँ पे हो जाएगा सूत्र स्थान, उसके बाद हो जाएगा निदान स्थान, सूत्र, निदान, विमान, शरीर, शरीर, इंद्रिय, इंद्रिय, चिकित्सा, चिकित्सा, अल्प, अल्प, उसके बाद हो जाएगा यहाँ पे सिद्धि। तो यही टोटल 8 खंड है। सूत्र स्थान, निदान स्थान, विमान स्थान, शरीर स्थान, इंद्रिय स्थान, चिकित्सा स्थान, अल्प स्थान, सिद्धि स्थान। तो नाम आपको ध्यान रखना है, कोई गारंटी नहीं है कहाँ से प्रश्न बना दे।